एलेक्शन 2018 में तारीखी धानली हुई किसी कटपुतली का गुलाम बनने के लिए आजादी हासिल नहीं की थी RTS सिस्टम को फेल कराया गया पोलिंग एजन्स को बाहर निकाला गया बिलावल भुटों की हुक्मरान जमात पर कड़ी तनकीद बोले अफसोस से कहना पड़ता है कि ये वो जमूरियत नहीं जिसके लिए जयालों ने कोड़े खाए देशदगर्द कुलभूशन यादिव का इंटरव्यू टीवी पर चल सकता है लेकिन साबिक सदर का नहीं अब इस मुल्क में अवाम के मर्जी की हुक्मरानी होगी ये वो जमूरियत नहीं है जिसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कार्टों ने कोरे खाए थे हमने इसके बाहरत से और आमरों से अजादी नहीं चीना था ताके हम किसी कट पुट्ली का घुलाम बने 2018 में हमने फिर कोशिश की कि इस पर साफ शुपा कोलेक्शन होंगे आई में भी तर्मीन लेकर आएं लेकिन फिर आप सब ने देखा किस तरीके से तानली की गई तारीखी तानली की गई और भार में बोलिंग स्टेशन से आपके बोलिंग एजन्स को बाहर निकाला दिया आर्टी एस सिस्टम को बेल करवाया गया गुलबोशन यादव वर रो एजन्स का इंट्रिव्यू तो चल सकते हैं इंडियन एफ़ोस का पाइलिट का इंट्रिव्यू तो चल सकता है मगर एक चुहुरी सदर का एक साब एक सदर का सदर सर्दारी का कुफ्त को नहीं चल सकता है अगर इस मुल्प में हुकमरानी होगी तो वाम की मर्जी का हुकमरानी होगी